Hello friends, I am from The e nub. Guys आज हम BA PROGRAMME 2nd year का History का सेकंड लेसन करने जा रहे हैं, जिस चैप्टर का नाम गाइस हैगा समुद्री, समुद्री व्यापार में भारतीय व्यापारी। तो गाइस आपको मतलब इस चैप्टर का मतलब डिफाइन, मैं सबसे पहले चैप्टर के बारे में समझ लेते हैं चैप्टर है क्या। तो गाइस जैसे कहते हैं समुद्र के अंदर में भारतीय व्यापारी का किस तरह रोल रहा, उसमें किस तरह व्यापार किया गया, वो उसके बारे में चैप्टर है। गाइस ये चैप्टर टोटल 8वीं से 15वीं शताब्दी के बीच का चैप्टर है। गाइस ये लेसन है, जो सेकंड लेसन है History का आपका, जो सेकंड लेसन आज करवा रहा हूँ मैं, ये गाइस SOL के स्टूडेंट के बुक में आपको मिल जाएगा, ठीक है। SOL के स्टूडेंट के बुक में दे रखा है। जो रेगुलर के हैं, नॉन्स हैं, तो उनके बुकों में आगे पीछे थोड़ा चैप्टर है, तो इसको मैनेज कर लेना। बाकी क्वेश्चंस यही हैं, आते हैं। और गाइस ये उतना इंपॉर्टेंट तो नहीं है, पर फिर भी कई बार एक दो क्वेश्चन पूछ लिया जाता है इस चैप्टर में से, तो गाइस हम उसके लिए प्रिपेयर होते हैं। और गाइस इस चैप्टर की खास बात यह है कि बहुत छोटा है, ईजिली समझ में आता है और ईजी चैप्टर है। तो गाइस हम इसको लर्न अप करते हैं। गाइस जैसे देखो पहला क्वेश्चन, मतलब इसके पॉइंट मेन मेन पॉइंट में छांट लिया हूँ बुक में से, तो आपको मेन मेन पॉइंट समझ में है, समझना है और जल्दी समझ में आ जाना है। गाइस देखो पहला आएगा हिंद महासागर में भारतीय केंद्रीय स्थिति, मतलब हिंद महासागर में भारत की केंद्रीय स्थिति, भारत की क्या स्थिति थी हिंद महासागर में। गाइस आप जैसे कि जानते हो, सपोज करो ये भारत का नक्शा है, ऐसे करके कुछ भारत का नक्शा है, ला-, मतलब नीचे में यहाँ पर श्रीलंका है। भाई उतना बड़ा अच्छा ज्योग्राफिकल नहीं आता है, मैप बनाने नहीं आता है, तो बस एडजस्ट कर लेना। मान लो भारत का नक्शा इस तरह से, नीचे में वी शेप में ही तो है भारत का नक्शा, और नीचे में हमारा क्या है श्रीलंका आता है। तो श्रीलंका है गाइस, तो यहाँ पर दे-, देखते हो कि हमारा भारत की मतलब ये पूरा हिंद महासागर है, इस साइड में बंगाली की खाड़ी थोड़ी सी, और नीचे में पूरा हिंद महासागर है। तो वो उस पर किसका आधिपत्य है, भारत का आधिपत्य है। तो मतलब कहने मतलब भारत हिंद महासागर की केंद्रीय स्थिति, भारत हिंद महासागर में भारत की केंद्रीय स्थिति, हिंद महासागर के अंदर में भारत की क्या स्थिति है, कितना कब्जा है, कितना क्या है, कितना दबदबा है, इसके ऊपर में ये पॉइंट है, ठीक है। जिसके अंदर में सबसे पहला आ जाता है पॉइंट विशाल भू क्षेत्र धरिता। मतलब भाई जो भारत है, आप देख रहे हो जैसे मैंने ये फिगर बनाया है, ऐसे करके फिगर बनाया, तो विशाल भू क्षेत्र धरिता मतलब विशाल, भारत ने पूरा बहुत बड़ा एक तो क्षेत्र है भाई, ज़मीन है भारत के पास, इतना बड़ी ज़मीन है, भारत का एक बड़ा देश में से एक है। तो गाइस उसके कारण ना हिंद महासागर पे उस पर सबसे ज़्यादा कब्जा होता है। अगर मान लो कोई व्यक्ति, जैसे सपोज करो हिंद महासागर में इतना छोटा सा जगह है, तो वो हिंद महासागर पे सिर्फ इतनी जगह पे तो कब्जा करेगा ना। अगर मान लो मेरा इतना बड़ा जगह है तो मैं सब जगह कब्जा करूँगा। तो कहने का मतलब कुछ इस तरह से चीज़ें हैं। ओके गाइस, अब देखो ये समझ में आता है। तो विशाल भूक्षेत्र धरिता मतलब हिंद महासागर पे बहुत बड़ा कब्जा है भारत का, बहुत बड़ा धरिता पे कवर अप करता है भारत, ये कहने का मतलब होता है इसका, ठीक है। सेकंड पॉइंट आता है गाइस हिंद महासागर में तीन ओर से घिरा होना। गाइस आप जैसे कि जानते हो कि हिंद महासागर जो है वो भारत को तीन ओर से घेरता है। कुछ जो हमारा फिगर है भारत का, जो मैंने बताया इस तरह से करके बना हुआ है, तो इस तरह से बना होने के कारण क्या है कि एक साइड, दो साइड, तीन साइड, मतलब एक दो तीन, वो तीन ओर से हिंद महासागर हमारे भारत को घेरता है, ठीक है। जबकि इधर ऐसा करके जाकर यहाँ पर बंगाल की खाड़ी होती है, पर मतलब इधर इस साइड के एरिया को माना जाता है हिंद महासागर का ही, ठीक है। तो इस तरह से कुछ चलता है।
ओके गाइस, फिर अगला पॉइंट आता है श्रीलंका के साथ हिंद महासागर में केंद्रीय स्थिति। गाइस जैसे कि आप जानते हो हमारे भारत के नीचे जस्ट हमारे दक्षिण साइड में श्रीलंका एक देश है जो हमारा पड़ोसी देश कहलाता है। तो हमारे श्रीलंका के साथ अच्छे रिश्ते होने के कारण हम हिंद महासागर पे बराबर की हिस्सेदारी वो करते हैं। और हमारा भारत एक बड़ा देश होने वाला और राजनीतिक राजनीतिक इतना बड़ा देश होने के कारण श्रीलंका से ज़्यादा हम उस पर पावर रखते हैं, मतलब अधिकार रखते हैं उस पर, हिंद महासागर पे जताते हैं। ओके गाइस, तो वही बताता है श्रीलंका के साथ हिंद महासागर में केंद्रीय स्थिति। श्रीलंका के साथ भी हम अपनी केंद्रीय स्थिति दिखाते हैं हिंद महासागर में। श्रीलंका की मदद से भी हम हिंद महासागर को पूरा कवर अप करते हैं। ओके गाइस, ये टोटल गाइस ये पहले आपके पॉइंट बाय पॉइंट है, आपके बुक के अंदर जो पॉइंट्स बने वो समझा रहा हूँ, और जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है सिर्फ मैंने उनको ही लिया है, बाकी को मैंने छोड़ दिया है। कुछ खास नहीं है चैप्टर, पर फिर भी गाइस दे रखा है तो हम करते हैं। समझ में आएगा इसी हिंद महासागर में भारत की केंद्रीय स्थिति। गाइस आगे देखते हैं अगला, अगला कहता है गाइस आठवीं से पंद्रहवीं सदी, आठवीं से पंद्रहवीं सदी स, स, मतलब शताब्दी तक, आठवीं से पंद्रहवीं शताब्दी के दौरान समुद्री व्यापार के इतिहास के स्रोत। भाई हमें कैसे पता चलता है, जब भी गाइस आपको स्रोत के बारे में बात आए ना, स्रोत के बारे में कि स्रोत, तो गाइस जब भी आपको स्रोत के बारे में क्वेश्चन आए तो हमें क्या बताना होता है कि भाई हमें पता कैसे चला कि ये चीज़ था। कहने मतलब गाइस आठवीं से पंद्रहवीं शताब्दी के दौरान समुद्री व्यापार में, समुद्री व्यापार के इतिहास, मतलब भाई आठवीं से पंद्रहवीं शताब्दी के दौरान समुद्री व्यापार होते थे। अच्छा तो होते थे तो क्या स्रोत थे भाई, क्या मतलब रिसोर्स क्या था, हमें पता कैसे चला, किसने बताया आपको स्रोत होते, वो व्यापार होते थे। तो वो क्वेश्चन इस तरह का बनता है गाइस, ठीक है। और जो ये स्रोत वाले क्वेश्चन है ना गाइस, आपको मतलब हर क्लास में eleven twelfth B A first year second year third year, हर सब सब्जेक्ट हर ईयर में मिलने वाला है आपको स्रोत वाले क्वेश्चन लगभग आते ही आते हैं। तो इसको ध्यान से करना गाइस, थोड़ा मैंने किया भी है इसमें, और आप एक बार पढ़ लोगे ना, अगर जो मैं पॉइंट बता रहा हूँ अगर एक बार आप बुक में देख लेते हो तो आपका बहुत अच्छा सा कवर अप हो जाएगा। ओके गाइस, देखो ये अभी मैं एक बार रिवाइज भी करवा दूंगा, अभी कर एक बार देख लेते हैं। तो कहता है आठवीं से पंद्रहवीं शताब्दी के दौरान समुद्री व्यापार के इतिहास। तो क्या होता है गाइस, कहता है अरबी वो संस्कृत अभिलेखों और स्वदेशी साहित्यिक रचनाएं, संस्कृत अभिलेख। गाइस जैसा कि जानते हो सबसे जो प्राचीन भाषा है वो हमारा संस्कृत है, सबसे प्राचीन भाषा हमारा संस्कृत है। संस्कृत के अभिलेख बहुत ज़्यादा लिखी गई थी, तो उसके कारण बताया जाता है संस्कृत अभिलेखों के जरिए हमें समुद्री व्यापार के बारे में पता चला। स्वदेशी साहित्य, स्वदेशी मतलब क्या होता है, स्वयं मतलब अपना, देसी मतलब अपने देश का, अपने देश के जो साहित्य थे उनकी मदद से, उनकी रचनाओं की मदद से भी हमें समुद्री व्यापार के बारे में पता चला। ठीक है, सेम जो व्यापारी आए वो कौन से थे, अरबी और फारसी। मतलब हमारे भारत में अरबी मुसलमान जब आने शुरू हो गए थे हमारे भारत में, जब इस्लाम के धर्म के लोग आना शुरू हो गए थे हमारे भारत में, तो अरबी और फारसी सबसे ज़्यादा लोग आए थे। तो उन्होंने भी कई सारे वर्णन किए, लिखे, किताबें लिखी, बताया, तो उनके जरिए भी हमें समुद्री व्यापार के बारे में पता चलता है।
ठीक है, सेम हमारा पड़ोसी देश चीन है, तो चीनी ग्रंथों के जरिए भी हमें समुद्री व्यापार के बारे में पता चला। ओके गाइस, इतालवी, इतालवी यात्री मार्को पोलो के वृत्तांत। गाइस एक इतालवी देश है, संस्कृति है, समुदाय है, तो उसके एक यात्री था मार्को पोलो नाम का, वो जब हमारे भारत आए तो उनके वृत्तांत, मतलब जो उनकी बायोग्राफी जो भी लिखा उन्होंने वृत्तांत लिखा, तो उसके अंदर भी हमें समुद्री व्यापार के बारे में बताया उन्होंने। ओके फ्रेंड्स, अब देखो कहता है यहूदी व्यापारी के पत्र। भाई यहूदी, जो आपको यहूदी के बारे में जब बात करते हो तो गाइस यहूदी आपको कहाँ मिलने वाले हैं, तो यहूदी भाई जर्मनी में पहले, मतलब जर्मनी के मूल निवासी यहूदी हुआ करते थे, अभी खुद का एक समुदाय है उनका, खुद का ये है, ठीक है। तो यहूदी व्यापारी जब हमारे भारत में आए ना यहूदी लोग, तब उनके द्वारा जो पत्र लिखे गए थे उन पत्रों के जरिए भी हमें पता चला कि वो कहाँ पर कैसे पत्र लिखे जाते थे, पत्र एक दूसरे को देना, उनके जरिए भी हमें पता चला कि किस तरह से समुद्री व्यापार होता था। गाइस एक पुस्तक है, ठीक है गाइस, एक पुस्तक है जिसके जरिए भी हमें पता चला कि समुद्री व्यापार होता था, कैसे होता था, किस प्रकार होता था। जो पुस्तक का गाइस क्या नाम है, चचनामा। चचनामा नाम की पुस्तक है जिसके जरिए हमें समुद्री व्यापार के बारे में पता चलता था, चचनामा करके पुस्तक है। ओके गाइस, अब देखो लास्ट में मैंने एक पॉइंट अन्य लिखा है। अन्य है क्या गाइस, इसमें अन्य में आएगा क्या, इसमें अन्य में चार पांच पॉइंट है गाइस जो मैंने छोड़ दिया, आपको कवर अप कर लेना, देख लेना, मैं समझा दे रहा हूँ। गाइस अन्य में एक पॉइंट आ जाता है कि जो मतलब सांख्यिकी विशेषताएं, सांख्यिकी सूचनाएं, इसमें एक पॉइंट आ जाता है सांख्यिकी सूचनाएं। सांख्यिकी सूचनाएं क्या होती हैं गाइस, कि जो व्यापारी आते थे ना तो वो लेखा जोखा का काम करते थे। व्यापारी अब मतलब लिखेंगे ना भाई कि इतना हिसाब उसको दिया, इतना उससे लिया, तो उस तरह के काम, तो उन जो वो सूचनाएं मिली ना कि इतना व्यापार उससे लिया जाता था, उतना उससे माल लिया जाता था, तो सांख्यिकी सूचनाएं कहलाई। तो गाइस सांख्यिकी सूचनाओं के जरिए भी हमें पता चला। ओके गाइस, ये सब मतलब कुछ पूरा, और सांख्यिकी सूचनाएं गाइस, और श्रीलंका के अंदर भी कई सारे ग्रंथ थे, ग्रंथ थे, ठीक है। श्रीलंका के बीच में सीधी समुद्री यात्रा के निर्देश, मतलब कुछ श्रीलंका के जरिए भी, श्रीलंका के कई, श्रीलंका के जरिए, श्रीलंका के मूल वृत्तांत जो थे वहाँ के, अन्य में गाइस मैं बता रहा हूँ सांख्यिकी सूचनाएं, श्रीलंकाई मूल वृत्तांत मतलब रचनाएं, उन सब के जरिए भी हमें समुद्री व्यापार के बारे में पता चला। ओके गाइस, अब श्रीलंका के हम, श्रीलंका के बारे में हम क्यों पढ़ रहे हैं कि यहाँ पे श्रीलंकाई वृत्तांत, क्योंकि गाइस जो हमारा सब हिंद महासागर है वो श्रीलंका को भी उससे जोड़ता है, ठीक है। दक्षिण में हमारा हिंद महासागर पड़ता है, तो दक्षिण में हिंद महासागर पड़ने के कारण क्या होता है, श्रीलंका भी दक्षिण में है, तो उसका भी हिंद महासागर से जोड़ता है, तो जिसके कारण से श्रीलंकाई रचनाओं में भी हमारे भारत का दिखाया जाता है कि व्यापारी किस तरह का था, ठीक है, उनमें काफ़ी दिखाया गया है। ओके गाइस, ये पूरा गाइस आपका ये दो पॉइंट थे, आगे और भी हैं, मैं आपको वन बाय वन करके समझा रहा हूँ। पहले एक बार गाइस ऊपर वाले में एक दो पॉइंट छूट गए थे, मैं वापस बता दे रहा हूँ आपको, ठीक है, आप देख लेना। मतलब पॉइंट तो यही है, पर इसके अंदर कुछ और बताने थे, मैं माइंड से निकल गया था, दोबारा बता रहा हूँ। देखो हिंद महासागर में भारत की केंद्रीय स्थिति, गाइस केंद्रीय स्थिति में भारत का विशाल भू क्षेत्र धरिता, विश्व भारत का जो विशाल भू क्षेत्र मैं आपको बता दिया वो, ठीक है। हिंद महासागर में तीन ओर से घिरा होना, हिंद तीन ओर से भारत घिरा हुआ है हिंद महासागर से, जिसके कारण इसका बहुत ज़्यादा अधिक मतलब उस पर अधिकार होता है। श्रीलंका के साथ हिंद महासागर में केंद्रीय स्थिति, दक्षिण में श्रीलंका पड़ता है, दक्षिण में हिंद महासागर पड़ता है, जिसके कारण से भारत का एक विशाल देश होने के कारण उसमें केंद्रीय स्थिति, श्रीलंका के साथ केंद्रीय स्थिति हिंद महासागर में बनती है। ओके गाइस, जैसे कि गाइस मैं आपको बता दूं कुछ पॉइंट्स हैं जो, तो हिंद महासागर समुद्री क्षेत्रफल का लगभग बीस प्रतिशत धारक है। गाइस जो हिंद महासागर है टोटल समुद्र जितने भी हमारे भारत में सात मतलब जो भी पाँच सात जो भी समुद्र हैं महासागर हैं, उसमें बीस प्रतिशत का जल सिर्फ हिंद महासागर में है। ओके गाइस, तीसरा सबसे बड़ा महासागर में से एक है, जो प्रशांत महासागर, अंटार्कटिका महासागर के बाद तीसरा सबसे बड़ा महासागर के तौर पर हिंद महासागर जाना जाता है। ओके गाइस, और गाइस इसकी सबसे बड़ी बात कि ये बहुत ज़्यादा भूधरिता वाले क्षेत्रों को जोड़ता है, जैसे भारत हो गया, श्रीलंका हो गया, मतलब बहुत ज़्यादा भूधरिता वाले को। और गाइस हिंद महासागर के कारण जो आपका हिंद महासागर है गाइस, आपके व्यापार को बहुत ज़्यादा इजी बनाया उस टाइम पीरियड में, क्योंकि गाइस चीनी यात्रियों को आना हिंद, मतलब पहले के टाइम पे यार फ्लाईओवर और रोड तो हुआ नहीं करते थे, तो लोग किसके जरिए आते थे, तो समुद्र के जरिए ही आते थे, महासागरों के जरिए ही आते थे एक जगह से दूसरी जगह। ठीक है गाइस, जो भी हमारे भारत में जितने भी विदेशी आए हैं, चाहे आ, इस्लाम के हों, चाहे यूरोपियन हो, चाहे कोई भी हो, वो सारे गाइस महासागरों के थ्रू ही, महासागरों के ज़रिए ही आए हैं, हिंद महासागर के ज़रिए ही आए हैं, मतलब अलग अलग समुद्रों अलग अलग के ज़रिए ही आए हैं। ठीक है, उनका कोई रोड फ्लाईओवर तो थे नहीं कि उसके समय आ गए। ये पूरा गाइस आपका ये पॉइंट हुआ। अब आगे बढ़ते हैं गाइस, आगे के अंदर गाइस कुछ खास नहीं है, आगे के अंदर इसके अंदर कुछ पॉइंट ऐसी दे रखा है, बस कुछ है नहीं खास गाइस। इसमें एक पॉइंट देखा है, पूर्वी हिंद महासागर में अग्रणीय बंदरगाह, मतलब गाइस पूर्वी, पूर्व के जो हिंद महासागर था, पूर्व के साइड का, मतलब गाइस इस साइड वाला जो हिंद महासागर था पूर्व, मतलब हिंद महासागर, तो उसमें किस किस तरह का बंदरगाह कौन कौन सा है। तो बंदरगाह क्या होता है गाइस, बंदर की रहने वाली जगह तो बिल्कुल भी नहीं होती गाइस। अगर मैं बंदरगाह कहूँ गाइस तो बंदर की रहने वाली जगह तो बिल्कुल भी नहीं होती, ठीक है। तो बंदरगाह कहाँ क्या होता है गाइस, जहाँ पर ना जो जहाज, जहाँ पर शिपिंग बोर्ड, जहाँ पे जहाज आकर रुकते हैं, स्टेशन, जहाज़ों का स्टेशन, जैसे रेलवे, रेलवे जहाँ आकर रुकती है तो रेलवे स्टेशन, प्लेन जहाँ पर आकर रुकती है तो एयरपोर्ट, तो जहाँ पर जहाज़ आकर रुकती है उसको हम बंदरगाह कहते हैं। लाइट हाउस आपने देखा होगा ना, लाइट हाउस बने रहते हैं समुद्रों में, दैट इज़ बंदरगाह, वहाँ पे बंदरगाह उसे कहलाता है। तो गाइस पूर्वी हिंद महासागर में अग्रणीय बंदरगाह, जो बड़े बड़े बंदरगाह और जो सबसे आगे मतलब जो फेमस रहे उन, उनके बारे में बात करता है। तो कहता है सिंधु, सिंधु, सिंधु का मुहाना, एक बंदरगाह कौन सा गाइस था, सिंधु का मुहाना करके गाइस, सिंधु का मुहाना करके एक बंदरगाह आ जाता है। फिर गुजरात के कुछ बंदरगाह आ जाते हैं, कोकण आ जाता है, ठीक है, इस कोकण, मतलब ये बस पॉइंट्स दे रखा है, आप उनको देख लोगे एक बार समझ में आ जाएगा। मालामार, मालाबार आ जाता है, ये मालाबार, ये मतलब ये मुंबई के आसपास के सारे हैं, ठीक है, मुंबई गुजरात के आसपास के सारे ये आपको ये बंदरगाह हैं। तो इनके बारे में बताया जाता है कि उनकी खास बात क्या थी, किस तरह का था, ठीक है। अब ना ये समुद्री जो व्यापार होते थे उसमें क्या किया जाता था, तो वस्तुओं का विनिमय, विनिमय। तो गाइस ये विनिमय मेन है। विनिमय अगर ना पता हो तो, अगर पता है गाइस हमें क्वेश्चन का अर्थ पता हो कि क्या कह रहा है क्वेश्चन, तो हम सारा चीज़ ईजिली कर सकते हैं। अगर हमें क्वेश्चन का मतलब ही ना पता हो तो हम कुछ नहीं कर सकते गाइस। जैसे गाइस एक वर्ड है विनिमय, ठीक है, क्या है विनिमय। तो विनिमय का मतलब होता क्या है गाइस, विनिमय का मतलब होता क्या है, तो विनिमय मतलब होता क्या है गाइस कि जैसे जो भी हम समुद्री मतलब हम किसी से कुछ चीज़ लेना देना, व्यापार का एक्सचेंज सिस्टम, इसको इंग्लिश में बार्टर सिस्टम कहते हैं। विनिमय, विनिमय क्या होता है, सपोज करो गाइस मेरे पास चावल है, राइस है, राइस है, मुझे मान लो राइस है, मुझे चीनी चाहिए, तो मान लो कुछ और चाहिए मुझे, तो क्या ले लेते हैं, मुझे फ्रूट चाहिए, मेरे पास राइस है, चावल है, मुझे फल चाहिए, तो मैं क्या करूँगा, इसे राइस दूंगा अगर इसे राइस की ज़रूरत होगी तो, और इससे फल लूँगा। अगर इसे नहीं होगी ज़रूरत राइस की तो मैं किसी और को दूंगा और उससे फल लूँगा, ठीक है। इस तरह से मतलब एक्सचेंज करना। आज हम क्या करते हैं, हमें फल चाहिए, पैसे दो, फल ले लो, उसे राइस चाहिए, पैसे दो, राइस ले लो, ठीक है। पर पहले के टाइम पे क्या होता था, विनिमय प्रथा चलती थी, विनिमय सिस्टम चलता था, जिसके अंदर क्या होता था, एक्सचेंज, दो चीज़ों को एक्सचेंज किया जाता था। आपको इसकी ज़रूरत है आप वो ले लो, मुझे उसकी ज़रूरत है वो दे दो, ठीक है। तो विनिमय, तो गाइस हमें समुद्री व्यापार क्यों महत्वपूर्ण है, क्या किया जाता था, कैसे किया जाता था, तो वस्तुओं का विनिमय, आयात निर्यात, मतलब नॉर्मली आयात लिया जाता था, यहाँ से सामान लेकर जाया जाता था और वहाँ से सामान लाया जाता था। आपको जैसे कि गाइस सबको पता होगा कि भारत मतलब शुरू से ही मसालों का देश, रेशम का देश माना जाता था। रेशम कपड़े यहाँ पे बहुत ज़्यादा, ठीक है, रेशम के कपड़े, ठीक है, ऊनी वस्त्र, खादी, ये सबके बहुत ज़्यादा व्यापारिक मतलब केंद्र था भारत, ठीक है, मसालों का केंद्र, उपजाऊ भूमि थी। तो उसी कारण से बाकी देश भी हमारे भारत की ओर अट्रैक्टिव हो रहे थे, आकर्षित हो रहे थे, जो एक मुख्य कारण में से एक रहा, ठीक है गाइस। ये टोटल इसका कारण बनता है, ये पूरा इसका ये था। अब आगे गाइस इसके अंदर फिर एक समुद्री मतलब व्यापारी समुदाय दे रखा है कि व्यापारी समुदाय में क्या क्या होता था, तो कप्तान जो नाव को हैंडल करता था, मतलब जहाज को हैंडल करता था, ठीक है, नौकायान, जल, जलवान स्वामी, ये मतलब ऐसे करके कुछ पॉइंट्स है, बेकार हैं, उतने खास नहीं है, पर फिर भी गाइस आप एक बार पढ़ लोगे तो आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है। ये टोटल आपका गाइस ये सेकंड चैप्टर था, BA PROGRAMME 2nd year का आपका सेकंड लेसन था, जिसका नाम था समुद्री व्यापार में भारतीय व्यापारी। गाइस आपसे रिक्वेस्ट है यार, प्लीज़ आप जो भी आपका फर्स्ट ईयर, nd year और थर्ड ईयर के जो भी पॉलिटिकल और History से रिलेटेड कुछ भी डाउट्स हो, then you can ask me, ask to me in my comment box, okay. बेझिझक आप पूछ लो, मैं ज़रूर बताऊंगा आपको। और गाइस आपका पॉलिटिकल History तीनों, मतलब पॉलिटिकल History के जो भी क्वेश्चंस होंगे मैं बताऊंगा, और सारे चैप्टर एक वन बाई वन करके सारा सॉल्व करवाऊंगा। तो गाइस जो भी आपको ना मतलब क्वेश्चन पूछने हो कुछ भी रिलेटेड, अ, इस चैप्टर से, किसी चैप्टर से, तो आप बेझिझक होके पूछ सकते हो, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। और गाइस प्लीज़ यार चैनल को Subscribe करो, शेयर करो, अपने दोस्तों को बताओ कि वो भी देखें, शेयर करें, Subscribe करें। मैं आपको पूरा सिलेबस आपके एग्ज़ाम होने से पहले करवाने वाला हूँ। जून जुलाई में आपके SOL के स्टूडेंट्स के एग्ज़ाम आते हैं, नॉन वालों के भी आते हैं, तो गाइस उससे पहले आपको पूरा सिलेबस क्लियर हो जाएगा। मैं हर वीक डाला जा रहा हूँ आपके एग्ज़ाम। ये गाइस सेकंड चैप्टर था, इससे पहले आपका पॉलिटिकल इस मतलब BA PROGRAMME 2nd year के History का History का फर्स्ट चैप्टर डाल चुका हूँ, तो आप पहले फर्स्ट चैप्टर देख लें, फिर सेकंड चैप्टर की बढ़े और आगे आगे धीरे धीरे सारे चैप्टर डालता जाऊँगा। तो गाइस आप सारा कर सकते हो। ओके गाइस, तो ये पूरा आपका।